हेलो दोस्तों, बेजल लेस मोबाइल स्क्रीन के लिए कई सारे मोबाइल कमपनी में कई सालों से रेस लगी हुई है जिसमें पहले नॉच वला डिस्पले आया, फिर ड्यू ड्रोप वला नॉच, फिर स्लाइडर फोन, पॉप अप कैमरा और कट आउट कैमरा और इस रेस का फूल स्टॉप तब होगा, जब कैमरा स्क्रीन के अंदर चला जाएगा जैसे फिंगर पिंट स्केनर स्क्रीन के अंदर चला गया है, तो सभी कमपनी इस पे काम कर रही है तो ओपो और सौमी दोनों ने कल अपने इन डिस्प्ले कैमरा वाले प्रोटोटाइप फोन का वीडियो सेयर किया है जो काफी प्रामिसिंग है और जल्दी हमारे बीच होगा तो पहले ओपो ने अपना in display camera phone का first look video share किया है जिसमें आप देख सकते हैं कि full screen display है जिसमें camera on होता है और फिर कोई camera के उपर हाथ रखकर सो करता है कि उसी तरब camera है screen के नीचे तो ओपो ने under display camera phone का video डाला तो फिर सौमी ने भी 4 घंटे बाद अपने under display camera phone का video डाला जिसमें आप देख सकते हैं कि दो phone है एक में due drop notch है और एक में नहीं है और बिना notch वाले phone में camera on होता है यानि under display camera है इसमें तो ऐसा possible कैसे होता है camera को screen के अंदर करना तो सौमी ने इसका basic explanation दिया है कि selfie camera screen के अंदर है और उसके उपर का screen का हिस्सा transparent OLED है जैसे कि transparent OLED TV होता है जो on रहते हुए normal screen होता है पर off होते ही transparent हो जाता है तो वहीं इस phone में भी है जब आप screen को use करेंगे तो normal screen के तरह काम करेगा पर camera on होते ही वहाँ का screen transparent हो जाएगा और light को अंदर जाने देगा जिससे camera असानी से display के अंदर होके भी काम कर पाएगा ये screen 100% transparent होगा या उससे कम होगा ये तो confirm नहीं है पर sawmy ने कहा है कि camera के उपर screen पे जो glass है वो low reflective high transmittance वाला glass है जो एक lens की तरह काम करेगा और normal glass के मुकाबले ये ज़्यादा light अंदर जाने देगा साइद 98% तक और इस watch वाले camera से better photo आएगा तो ये तो ऐसे phone launch हने के बाद ही पता चलेगा अभी तो research development चली रहा है इस पर और अभी और improvement भी होगे इसमें और साइद अगले साल थक में under display camera phone market में मिल जाए इसके अलवा Samsung भी under display camera पर काम कर रहा है और इसके अलवा screen के अंदर से haptic feedback और screen के अंदर स sound पर भी काम कर रहा है तो इस smartphone का future अभी और भी काफी interesting होने वाला है तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लिस like, comment, share कर दें और मेरे चलों को subscribe करना और bell icon क्लिक करना भी न भूले so thanks for watching